सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी ज़रूरी है मंजिल को पाने के लिए। तो एक बार मैंने अपने पापा से पूछा कि पापा लोग पूछते हैं कि बड़ा होकर क्या बनेगा, पापा ने बोला तू कलेक्टर बनेगा। कलेक्टर करता क्या है? किसी ने मुझसे बोला कि कलेक्टर जो है वो आसपास के प्रॉब्लम सॉल्व करता है, तो मैंने न्यूज़पेपर पढ़ना Start किया। हज कमेटी में मैंने अपना फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मैंने प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लिया और वहाँ से मैं जामिया मिलिया इस्लामिया चला गया। मेंस एग्ज़ाम दिया लेकिन मैं फेल हो गया, पचास मार्क मेरे कम थे। कहीं ना कहीं मेरा ड्रीम छोटा था, मेरा टारगेट छोटा था, कहीं ना कहीं मेरा बिलीफ कम पड़ जा रहा था। मैं ये सोचता था कि और जो स्टूडेंट सिलेक्ट हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं मुझसे बेहतर है, मेरे अंदर कहीं ना कहीं कमी है। बट ये सही नहीं था, मेरे बिलीफ में कमी थी, मुझे खुद के ऊपर यकीन नहीं था। तो बिलीफ जो होता है it can work magic for you, it has magic. आपको खुद के ऊपर यकीन होना चाहिए। जब आप इंटरव्यू रूम में बैठते हो तब वहाँ पे पांच लोग बैठे होते हैं जिनका सिक्सटी इयर्स का एक्सपीरियंस होता है। अगर आपको उनको यकीन दिलाना है तो सबसे पहले आपको खुद को यकीन दिलाना होगा। जब तक आप लाइब्रेरी में बैठकर रोज़ आठ घंटा दस घंटा मेहनत नहीं करोगे तब तक ये हासिल होना बहुत मुश्किल है। upsc को लैंग्वेज से कोई मतलब नहीं है, उसको कंटेंट, उसको टैलेंट से मतलब है, उसको वो आप कितना उसके डिमांड्स को फुलफिल करते हो इससे मतलब है। जब upsc ने अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया तो सचमुच अपना टाइम आ गया था। हार के बाद जो जीत मिलती है उसमें ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि उसको उसका वैल्यू, उसका इंपॉर्टेंस समझ में आता है। आप लोग जो प्रिपरेशन अभी करते हैं वो अभी भी ग्रेजुएशन माइंडसेट में हो। आप लोग, आपको लगता है एक बुक पढ़ ली, उसको रट लिया और एग्जाम में जाके उलट दिया। This is not UPSC. UPSC demands analytical ability. आपको सोचना होगा, आप सारे एंगल से सोचना शुरू कर देते हो, और जब आप ये सारे एंगल से सोचना शुरू कर देते हो तभी आप आईएएस बन जाते हो।
ये प्रोग्राम जो है काविश फाउंडेशन की जानिब से, जैसे कि आप जानते हैं, ऐलानात भी अखबार में होते रहे। ये एक centre for civil services coaching and academies का जो है इंस्टीट्यूट इदारा है। इसकी जानिब से दो हज़ार आठ से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद किए जा चुके हैं, स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर और जनरल भी, जैसे कि आज का ये प्रोग्राम है। ये तलबा की और उम्मीदवारों की खुसूसन रहनुमाई के लिए इस तरह के जो है प्रोग्राम्स मुनक़िद किए जाते हैं।
थोड़ी देर पहले कि ये तराना जो काविश का तराना था वो आपने सुना अभी कि दुआओं में मेरी खुदाया असर दे, मेरी काविशों का मुझे तू समर दे। तो कोशिश करना हमारा काम है और कामयाबी देना खुदा का काम है। हर कोशिश करने वाला कामयाब होता है ऐसा भी नहीं है, लेकिन जद्दोजहद जारी रखना चाहिए और इस सिलसिले में मुसलसल काम करते रहना चाहिए और रहनुमाई के लिए कुछ ना कुछ जो है ऐसे गाइडेंस के प्रोग्राम होते रहने चाहिए। इदारों की जानिब से कोई रहनुमाई करे और ये ज़िम्मेदारी जो है काविश फाउंडेशन ने उठाई थी, जो आज भी कामयाबी से इसमें रवा दवा है। इसकी प्रोग्रेस रिपोर्ट क्या है और इसमें क्या क्या हुआ, इस पर मैं तफसील रोशनी नहीं डालूँगा क्योंकि इस पर सदर बोलेंगे और जो है तारुफ़ी प्रोग्राम में जो है सादिक बागवान साहब भी बोलेंगे। तो इस प्रोग्राम में प्रोफेसर सादिक बागवान साहब मौजूद हैं और मेहमान खुसूसी Shaikh Mohd Zaib IPS जो हैं दो हज़ार अठारह की बैच के, वो यहाँ तशरीफ़ ला चुके हैं। शेख सलमान पटेल I R S जो है वो भी यहाँ मौजूद हैं और ये दोनों के वालिदैन भी हैं, उनका भी इस्तकबाल करते हैं। और ये इस ज़िम्मेदारी के साथ कि आप इसको अच्छी तरीके से सुनेंगे, फ़ायदा उठाएंगे, क्योंकि ये रहनुमाई का एक सेमिनार है और ये रहनुमाई आइंदा भी जारी रहेगी। जैसा कि कहा गया था कि सुरखरू आफाक में वो राहनुमा मीनार हैं। दुनिया में सुरखरू वो कौन लोग हैं जो रास्ता दिखाते हैं। समंदरी जहाज़ों को जिस तरह के लाइट हाउस होता है, डायरेक्शन बताता है कि आपको किस तरफ आना है। तो सुरखरू आफाक में वो राहनुमा मीनार हैं, रोशनी से जिनकी मल्लाहों के बेड़े पार हैं। तो अब आप जब इस फील्ड में हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं और आपको एक लाइट हाउस का काम जो है काविश फाउंडेशन कर रहा है। एक और बैच, एक और जो है बैनर आप यहाँ देख रहे हैं, यश फाउंडेशन का, यश चैरिटेबल ट्रस्ट का, ये भी एक मैदान में आ चुका है। तो आप लोगों की रहनुमाई के लिए ये प्रोग्राम है, इसमें आप तमाम का इस्तकबाल है। नेक कामों में कौम की खिदमत, भलाई के काम, नेकी फैलाना, अच्छे काम करना, अच्छे अमाल का जो है दूसरों की मिसाल पेश करना भी शामिल है। तो ये भी एक कौम व मिल्लत के लिए आज का जो प्रोग्राम है वो भी एक नेक अमल है, नेक काम है। तो ये इसकी जो है तफसील जो है आपको सादिक बागवान साहब अब आएंगे और मेहमानों का तारुफ भी पेश करें। प्रोफेसर सादिक बागवान।
अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ you. आज के जो मेहमान हैं हमारे इस UPSC गाइडेंस प्रोग्राम के, मैं आ, उनका तारुफ़ कराता हूँ, उनका इंट्रोडक्शन कराता हूँ। Shaikh Mohd Zaib Zakir साहब। मोहम्मद ज़ैब जो है ये पंचपीर चावड़ी अहमदनगर से बिलोंग करते हैं। आ, इनके वालिद साहब, इनका पूरा एजुकेशन अहमदनगर में हुआ है। इन्होंने tenth convent Sacred Heart Convent High School से किया है, ट्वेल्थ इन्होंने अहमदनगर कॉलेज से किया है और अच्छे इन्होंने अराउंड अबाउट दोनों इसमें उनका डिस्टिंक्शन था। और उसके बेसिस पे इंडिया के one of the top engineering college जिसे हम वीजेटीआई कहते हैं, वीजेटीआई से उन्होंने बीटेक मैकेनिकल किया। उसके बाद में उनका कैंपस प्लेसमेंट हुआ, उन्होंने जॉब भी किया, लेकिन उनको ऐसे लगा कि अब जॉब से बेहतर और एक करियर है, तो फिर उन्होंने civil service प्रिपरेशन के एस्पेक्ट से वर्क करना शुरू किया। लेकिन प्रिपरेशन के एस्पेक्ट से जो पहले से उनका जो फाउंडेशन था, स्कूल में वो क्विज़ चैम्पियन थे, स्कूल और कॉलेज में फुटबॉल फुटबॉल टीम के मेंबर थे, कॉलेज में उन्होंने अलग अलग एक्टिविटीज़ में वर्कआउट किया था, as a say chairman and etcetera. ये क्वालिटीज़ उनको आई आई थिंक सो बहुत काम आई आगे upsc के इंटरव्यू में। तो फिर उन्होंने आफ्टर जब जॉब छोड़ने के बाद टू हज हाउस में उन्होंने फर्स्ट फिफ्टीन और सिक्सटीन में उन्होंने वहाँ पे थोड़ी पढ़ाई की। फिर जामिया मिलिया इस्लामिया न्यू दिल्ली में 2016 से 18 तक उन्होंने पढ़ाई की और अल्हम्दुलिल्लाह civil service एग्जामिनेशन 2018 से उन्होंने ips रैंक हासिल की। I think we should congratulate and give a big clap to Mohammed Zaib. So we should also congratulate all of them. तो ज़ैब, मोहम्मद ज़ैब, इंशाअल्लाह उनका जो कुछ भी एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे और जो कुछ भी उनके ट्रिक्स थे, उनके जो कुछ भी आइडियाज़ थे, जिस हिसाब से उन्होंने अपनी कामयाबी हासिल की, इंशाअल्लाह वो अपने एड्रेस में आपके साथ शेयर करेंगे। Thank you.
शुक्रिया भगवान साहब। ये बड़ी खुशी की बात है कि ज़ैद साहब ips exam क्रैक करने के बाद फिर से अपीयर और हो रहे हैं। वो देखिए जद्दोजहद का सिलसिला रुकता नहीं है, आपको तो बहुत आगे जाना है, वो ख़ुद भी अभी और आगे तरक्की करने के लिए कोशिश हैं। अब हमको जिस चीज़ का इंतज़ार था, जिस लम्हे का इंतज़ार था, वो आ चुका है। वक्त ज़ाया न करते हुए मैं आली जनाब Shaikh Mohd Zaib साहब को गुजारिश करूँगा, ips हैं दो हज़ार अठारह के बैच के, कि वो आप सबकी रहनुमाई करें।
Respected dignitaries on the dais, uh, Professor Razaullah sir, Sadiq Bagwan sir, Shoaib sir, uh, I am Farooqi sir, मेरे फादर और सलमान भाई के फादर, सबको मेरा सलाम वालेकुम। एंड डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों को भी welcome and सलाम वालेकुम।
मेरा नाम Shaikh Mohammed Zaib, UPSC civil services में इस साल 2019 में मेरा सिलेक्शन हुआ है। ऑल इंडिया रैंक 225 हासिल हुई है और इंडियन पुलिस सर्विस में मेरा एलोकेशन हुआ है। और इंशाल्लाह 15 दिसंबर से मैं ज्वाइन करूँगा IPS ट्रेनिंग हैदराबाद में। सलमान की स्टोरी आप लोगों ने सुनी, बहुत इंस्पायरिंग रही है और आप लोगों ने सिर्फ सुनी है, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि कैसे इंसान अपनी तकदीर बदल सकता है। आप लोगों को जज करते हैं, कहते हैं कि लोगों को जज नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं बहुत ऑनेस्टली बताता हूँ कि सब लोग करते हैं और हम भी करते हैं। और जब सलमान से पहली बार मेरी मुलाकात हुई थी तो एक दिमाग में आया था कि नहीं, इसको अभी बहुत टाइम है, इसको बहुत टाइम लगेगा कुछ अचीव करने में। लेकिन इन्होंने ऐसी मेहनत की और ऐसी लगन के साथ इनका सिलेक्शन 2018 में हो गया, एक साल पहले। तो अगर आपके अंदर बिलीफ है तो डेफिनेटली आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, आप अपने तकदीर बदल सकते हो। मेरी भी जर्नी मैं शेयर करना चाहूँगा। वैसे मैं अहमदनगर से बिलोंग करता हूँ, जो बगल वाला डिस्ट्रिक्ट है औरंगाबाद से ही, और वहाँ से मैंने अपनी स्कूलिंग की है सेक्रेड हार्ट कॉन्वेंट से। बचपन में लोग पूछते हैं, रिश्तेदार और बाकी सारे लोग पूछते हैं कि आप बड़ा होके क्या क्या करोगे, तो तब समझ में नहीं आता था कि क्या करोगे। तो एक बार मैंने अपने पापा से पूछा कि पापा, लोग पूछते हैं कि बड़ा होकर क्या बनेगा, पापा ने बोला तू कलेक्टर बनेगा। तो तब मुझे पता नहीं था कलेक्टर करता क्या है, कलेक्टर होता क्या है। I had literally no idea. But school में जब ऐसे कंपटीशन होता था कि आप लाइफ में क्या करना चाहोगे, तब मैं लिखता था कि I want to become a collector. तो कहीं ना कहीं वो बीज जो थे वो बचपन में ही बो दिए गए। वो मेरा माइंडसेट उस तरीके से बन गया था। जैसे सलमान ने बिलीफ की बात की, तो ये बिलीफ बचपन से बनता है। तो मेरा देखने का नज़रिया बदल गया, मेरी क्यूरियोसिटी बढ़ गई, मेरे दिमाग में क्वेश्चंस आने लगे, कलेक्टर करता क्या है। किसी ने मुझसे बोला कि कलेक्टर जो है वो आसपास के प्रॉब्लम सॉल्व करता है, तो मैंने न्यूज़पेपर पढ़ना Start किया। तो कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स जो आसपास चल रहा है वो पढ़ना मैंने शुरू किया। लेकिन हमारे देश में एक बीमारी फैली हुई है, मैं उसको डिजीज़ बोलता हूँ, इंजीनियरिंग और मेडिकल की। सारे स्टूडेंट्स जो है वो इंजीनियरिंग और मेडिकल के पीछे पागल हुए हैं और इसी बीमारी का शिकार मैं भी हुआ। इलेवन ट्वेल्थ में, क्योंकि मेरे सारे फ्रेंड्स ने कोचिंग क्लासेस ज्वाइन कर ली थी, मैंने भी जो है अपने पापा के पैसे लेकर उनको दे दिए और इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना शुरू कर दी। और क्योंकि मेहनती था मैं बचपन से, तो मेरा अच्छे कॉलेज में सिलेक्शन हो गया, वीजेटीआई मुंबई में मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मैंने एडमिशन ले लिया। और उसके बाद कहीं ना कहीं जो civil services का जो था दिमाग में, वो at the back of the mind रह गया और मैंने उसको वहीं पे छोड़ दिया। और इंजीनियरिंग में जैसे सब लोग मज़े करते हैं, मज़े करने लगा। लोग बोलते थे कि इंजीनियरिंग, अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में आओ, आपकी लाइफ सेट हो जाती है, लेकिन ऐसा होता नहीं है।
आप सोसाइटी में जाओगे तब आपको समझ में आएगा। चार साल इंजीनियरिंग में मेहनत करने के बाद मेरा प्लेसमेंट हुआ, मैंने जॉब ज्वाइन किया। जॉब ज्वाइन करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि कंपनी में तो आप मैनेजर हो, कंपनी में आप एक officer हो, लेकिन जैसे ही आप कंपनी के गेट से बाहर आते हो, यू आर नथिंग. आप एक बस आईडी नंबर बन के रह जाते हो, नथिंग एल्स। तो मुझे वहाँ पे बहुत महसूस हुआ कि इतनी मेहनत करने के बाद ट्वेल्थ में इंजीनियरिंग सीईटी क्रैक करने के लिए इंजीनियरिंग के चार साल इतनी मेहनत करने के बाद जो मुझे मिल रहा है thirty thousand and no respect. तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये मैं नहीं कर सकता हूँ। आई क्विटेड, मैंने क्विट कर दिया और मैं हज कमेटी का एग्ज़ाम दिया मैंने और मैं उसमें सिलेक्ट हो गया। मैंने सोचा कि अब मुझे जो करना है वो सिविल सर्विसेज करना है। 27 मार्च 2019 को मैं ढोलपुर हाउस में इंटरव्यू रूम में बैठा हुआ था। मेरे सामने सत्यवती मैम जो तमिलनाडु काडर की आईएएस officer है वो चेयरमैन थी और चार और बड़े बड़े प्रोफेसर्स थे। मैम ने मुझसे पूछा कि आपका इंजीनियरिंग, आपका ग्रेजुएशन 2014 में हो गया है, तब से लेके आप क्या कर रहे हो? तो मैंने बोला मैम मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, I am doing my preparation for civil services. तो मैम ने बोला आपको ये नहीं लगता है कि आप अपने प्रेशियस यूथ के जो साल है, जो यंग ईयर्स है आपके लाइफ के, जो बहुत एनर्जेटिक होते हैं, उसको वेस्ट कर रहे हो? तो वह वहाँ पे मेरे दिमाग में पूरी मेरी जर्नी फ्लैश हुई कि मैंने कितना स्ट्रगल किया है और इस एक क्वेश्चन के चलते मैं उसको वेस्ट नहीं जाने दूंगा। पूरी जर्नी मेरे दिमाग में फ्लैश हुई एक दस सेकंड में। उसका आंसर मैं आपको बाद में बताऊंगा मैंने क्या दिया। लेकिन जो जर्नी मेरी रही है, हज कमेटी में मैंने अपना फर्स्ट अटैम्प्ट दिया, फर्स्ट अटैम्प्ट में ही मैंने प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लिया और वहाँ से मैं जामिया मिलिया इस्लामिया चला गया। मेंस एग्ज़ाम दिया लेकिन मैं फेल हो गया, पचास मार्क मेरे कम थे। वहाँ पे मेरी ये गलती हुई कि मैंने सिर्फ प्रीलिम्स पे फोकस किया था, मेंस जो होता है आंसर राइटिंग बिल्कुल नहीं किया। तो मैंने ये सोचा कि चलो सेकंड अटेम्प्ट में मेंस की तैयारी करते, मेंस पे अच्छे से फोकस करते। तो मेंस पे मैंने खूब मेहनत की। नेक्स्ट अटेम्प्ट में प्रीलिम्स फिर से पास हुआ लेकिन मैं मेंस फिर से फेल हो गया। तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं ऑप्शनल की मेरी तैयारी उतनी अच्छी नहीं हुई थी, तो इस बार ऑप्शनल को बहुत अच्छे से करते। तो थर्ड अटेम्प्ट में मैंने सब कुछ कर दिया, मैंने सब पूरी मेहनत कर दी, एवरीथिंग जो हो सकता था सब कुछ किया, लेकिन थर्ड अटेम्प्ट में मैं फिर से फेल हो गया। और फिर मैंने ये सोचा कि ये जो चीज़ है ये अपने से होने वाली है नहीं, तो मैं घर आ गया। मैंने अपना पैकिंग वैकिंग कर ली सारी और मैं घर आ गया। और फिर मैंने सोचा कि कुछ और करना चाहिए। तो फिर कुछ लोगों ने एडवाइस दिया कि आप जाओ यहाँ पे जॉब करो, ये सारी चीज़ें देखो। तो ऐसे एक जॉब फेयर में भी मैं चला गया, जहाँ पे जॉब फेयर होता है, आपको पता है जॉब फेयर होता है, वहाँ पे मैं चला गया। वहाँ पे दस पंद्रह हज़ार की नौकरी मिल जाती है। मैंने सोचा कि चलो यही कर लेते। वहाँ पे जॉब फेयर में जाने के बाद मेरा एक कोइंसिडेंटली वहाँ पे इत्तेफाक से एक स्कूल का फ्रेंड मिल गया। और स्कूल का फ्रेंड जानता है कि ये बचपन से ही टॉपर रहा है। वो शौक हो गया, इतने अच्छे कॉलेज से पढ़ा है, ये सब कुछ किया है और ये यहाँ पे क्या कर रहा है। तो मैंने उसको बोला कि मैं जो हूँ बेरोज़गारी का सर्वे करने आया हूँ।
क्योंकि मुझे शर्म आ रही थी ये बताने में कि मैं अभी भी बेरोज़गार हूँ और मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। लेकिन मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि दस पंद्रह हज़ार की नौकरी करने के बाद ये तो एक दोस्त मुझे मिला है, कल और भी दोस्त मिलेंगे, वो पूछेंगे तू क्या कर रहा है अपनी लाइफ में। तो मैंने सोचा कि नहीं, एक और अटेम्प्ट देते हैं, एक सीरियस अटेम्प्ट देते हैं और पूरी तैयारी के साथ देते। उसी साल सलमान भाई का सिलेक्शन हुआ। मैंने सलमान से कॉल किया और उनसे पूछा कि बताओ क्या करना है। तो उनका पहला था कि हम जो है अपना टारगेट बहुत छोटा सेट करते हैं, जैसे उन्होंने बताया। तो मैंने बोला कि टारगेट कितना सेट करना चाहिए, तो बोले कि ऑप्शनल में साढ़े तीन सौ लेना चाहिए, जो ऑल इंडिया रैंक वन होता है उसका तीन सौ बीस के आसपास आता है। <laughs> और जो जीएस में है उसका जो ऑल, जो हाईएस्ट होता है उसका चार सौ आता है। इन्होंने बोला कि जीएस में हमको पाँच सौ मार्क लेने। लेकिन वो चमत्कार था मेरे लिए। वो चीज़ ऐसे काम की क्योंकि मैं सलमान को इनिशियल डेज से जानता हूँ और वो ऐसी उम्मीद और ऐसी ताकत और ऐसा एम रख सकते हैं तो डेफिनेटली मैं भी रख सकता हूँ। और मुझे ये ये महसूस हुआ अंदर से कि हाँ, कहीं ना कहीं मेरा ड्रीम छोटा था, मेरा टारगेट छोटा था, कहीं ना कहीं मेरा बिलीफ कम पड़ जा रहा था। मैं ये सोचता था कि और जो स्टूडेंट सिलेक्ट हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं मुझसे बेहतर है, मेरे अंदर कहीं ना कहीं कमी है। बट ये सही नहीं था, मेरे बिलीफ में कमी थी, मुझे खुद के ऊपर यकीन नहीं था। तो इस इसके बाद मैंने अपनी बहुत ज़्यादा मेहनत की और 2018 में दिसंबर में जब मेंस का रिज़ल्ट आया तो मेरा इंटरव्यू कॉल आ गया था। उसके बाद इंटरव्यू की प्रिपरेशन शुरू की, बाकी सारे दोस्तों ने भी बहुत मदद की उसमें। और इंटरव्यू से कुछ दिन पहले एक सलमान जो है, जिन्होंने जितने लोगों ने इंटरव्यू दिया है सबके रूम में आए और सबके रूम में एक पोस्टर देखे गए। उस पोस्टर पे लिखा हुआ था अपना टाइम आएगा, और वो पोस्टर मैंने अपने बेड के सामने लगा दिया। सुबह उठ के मैं देखता था अपना टाइम आएगा। और फिफ्थ अप्रैल 2019 को शाम को छः बजे जब upsc ने अपना रिज़ल्ट डिक्लेयर किया तो सचमुच अपना टाइम आ गया था। जब मैं स्कूल में था तो बहुत बड़े बड़े फंक्शन ऐसे और होते थे। मुझे आदत है सेमिनार वगैरह अटेंड करने की, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ सेमिनार बहुत अटेंड करता था और उसी का कहीं ना कहीं मेरे लाइफ में बहुत इन्फ्लुएंस रहा है। तो ऐसे एक सेमिनार में हम लोग गए हुए थे, मैं मेरे फ्रेंड्स सारे, और वहाँ पे एक सीनियर आईएएस officer आए हुए थे। उन्होंने कहा कि आप लोग upsc की प्रिपरेशन कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पास एक प्लान बी भी होना चाहिए। ये शुरुआत के दिनों की बात है। सेमिनार ख़त्म हुआ, हम लोग बाहर गए और मेरे फ्रेंड्स जो है वो डिस्कस करने लगे। उसमें एक फ्रेंड था, उन्होंने उसने कहा कि यार सर तो सही कह रहे थे, हमने कभी प्लान बी के बारे में सोचा ही नहीं। तो हम लोग उसको दिलासा देने लगे कि नहीं आपका हो जाएगा, आप टेंशन मत लो। तो वो कहता है मेरा तो हो जाएगा, मुझे पता है, मैं तुम लोगों के लिए बोल रहा हूँ।
तो यहाँ पे सीखने वाली बात क्या है कि उस लड़के के अंदर बिलीफ थी कि उसका हो जाएगा, उसके अंदर कॉन्फिडेंस था कि उसका हो जाएगा और उसका फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन हुआ है। तो बिलीफ जो होता है it can work magic for you, it has magic. आपको खुद के ऊपर यकीन होना चाहिए। जब आप इंटरव्यू रूम में बैठते हो तब वहाँ पे पांच लोग बैठे होते हैं जिनका सिक्सटी ईयर्स का एक्सपीरियंस होता है, यानी कि सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाय फाइव, तीन सौ साल का एक्सपीरियंस आपके सामने बैठा है। तीन सौ साल के एक्सपीरियंस को आपको कन्विंस करना है कि हाँ मैं एक डिस्ट्रिक्ट संभाल सकता हूँ as an IAS officer, as an IPS officer. अगर आपको उनको यकीन दिलाना है तो सबसे पहले आपको खुद को यकीन दिलाना होगा। आपको खुद के ऊपर बिलीफ लाना होगा कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये एग्जाम क्लियर कर सकता हूँ, I can manage an entire district. तो that is the power of belief. लेकिन देखिए बिलीफ और ये सारी चीज़ें ये सब दिमाग में होता है, ठीक है। एक्चुअल में हमको ग्राउंड पे काम करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ता है। सोचते तो बहुत लोग हैं लेकिन इम्प्लीमेंट बहुत कम लोग कर पाते हैं, ठीक है। सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी ज़रूरी है मंजिल को पाने के लिए। तो यहाँ पे आपको मेहनत करनी है। जितना मेरा शोएब सर से इंटरेक्शन हुआ, सर ने ये बोला कि यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं जो upsc की तैयारी कर रहे हैं वो लोग डिसीजन तो ले चुके हैं कि उनको upsc करना है, लेकिन वो लोग वीडियोस के सहारे और वो लोग जो यूट्यूब पे वीडियोस मिलते हैं टॉपर्स के वीडियोस, उसको ही अपना प्रिपरेशन मान रहे हैं और उसको उसी के सहारे वो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, मेरे एक्सपीरियंस के साथ मेरे काफ़ी फ्रेंड्स जो सिलेक्ट हुए उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से, जब तक आप लाइब्रेरी में बैठकर रोज़ आठ घंटा दस घंटा मेहनत नहीं करोगे तब तक ये हासिल होना बहुत मुश्किल है। आपको टाइम निकालना होगा, आपको बैठना होगा। जब मेरा ती, तीसरे अटेम्प्ट के बाद सिलेक्शन नहीं हुआ था तो दिल्ली में ठंड होती है माइनस टू डिग्री सेल्सियस जो लोएस्ट होती है, थ्री डिग्रीज फोर डिग्रीज के आसपास ठंड होती है। उस ठंड में सुबह छः बजे उठकर मैं लाइब्रेरी जाके बैठता था और शाम को आठ बजे नौ बजे डिनर करके मैं वापस रूम पे आता था। आप लोगों को यहाँ पे आके बहुत ग्लैमरस लगता है, बहुत उनको लग, आप लोगों को लगता है कि ये लोग तो मज़े ले रहे हैं अपनी लाइफ में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। पीछे जो हार्ड वर्क हुआ है वो नहीं दिखता है। लियोनल मेसी आपने सुना होगा, जो फुटबॉलर है, कि वो मशहूर है हाईएस्ट गोल स्कोरिंग के लिए। हम सोचते हैं कि इनकी लाइफ कितनी अच्छी है, लेकिन क्या आप जानते हैं वो आज भी वर्ल्ड का बेस्ट फुटबॉलर होने के बाद भी डेली ही practices six to seven hours daily, आज भी। अगर ये लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं तो उनको उसका रिजल्ट मिल रहा है।
लेकिन हार्ड वर्क के साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि आप स्मार्ट वर्क भी करो। सिर्फ हार्ड वर्क करने से नहीं होगा, क्योंकि हार्ड वर्क तो सबसे ज़्यादा किसान करता है, मजदूर करता है, उनसे ज़्यादा हार्ड वर्क कोई नहीं करता। आपको सही डायरेक्शन में हार्ड वर्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सोक्रेटस के पास एक बार एक नौजवान आता है और पूछता है कि सर मुझे लाइफ में सक्सेस चाहिए, मैं सक्सेस मैं सक्सेस कैसे हासिल करूँ? सोक्रेटस उठते हैं और बाहर घर के बाहर निकल जाते हैं और समंदर की तरफ चलने लगते हैं। नौजवान उनके पीछे पीछे जाता है। जब समंदर में वो जाते हैं, जब चेस्ट तक पानी पहुंचा है, छाती तक जब पानी पहुंच जाता है, वो मुड़ते हैं और उस नौजवान को पकड़ के पानी में डुबा देते हैं। नौजवान दस बीस सेकंड के बाद ऊपर आते हैं और बोलते हैं कि आप पागल तो नहीं हो गए, मैं आपको सक्सेस का राज पूछने आया हूँ और आप मुझे मारने पे तुले हो। तो सोक्रेटस बोलते हैं कि जब तुम उस पानी में थे और तुमको उस दस पंद्रह सेकंड के लिए जो ऑक्सीजन के लिए, एयर के लिए जो डिज़ायर था, जो इच्छा शक्ति थी, वो अगर जो तुम्हारा एम है उसको हासिल करने में वो इच्छा शक्ति, वो डिज़ायर आ जाए, तो तुमको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। और हार्ड वर्क, स्मार्ट वर्क के साथ साथ इस एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पेशेंस, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैं हमेशा से टॉपर रहा हूँ स्कूल में, कॉलेज में, लेकिन upsc ने और मैं बहुत ही हवा में रहता था, क्योंकि सब स्टूडेंट्स मुझसे आके पूछते थे कि भाई बता दे, थोड़ा सा हेल्प कर दे, वो सारी चीज़ें। और upsc ने मुझे बिल्कुल ही हम्बल बना दिया, तीन बार फेल करा दिया। लेकिन इसमें सीखने की बात यह है कि आपको पेशेंस रखना ज़रूरी है। अगर आप फेलियर को फेलियर ना समझ के एक स्टेपिंग स्टोन टुवर्ड सक्सेस समझते हो, तो डेफिनेटली आप सक्सेस की तरफ एक कदम बढ़ा रहे हो। You are not failing, you are trying something but it does not work out, so you try something else, you work even harder, you work even smarter. तो that is a stepping stone toward success. आप फेलियर को ओवरकम करते हो। और आप इमेजिन करो, अगर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन हो जाता और मेरा आज फोर्थ अटेम्प्ट में सिलेक्शन हुआ है, तो क्या मुझे फर्स्ट अटेम्प्ट में ज़्यादा मज़ा आता है या आज ज़्यादा मज़ा आ रहा है? आज ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि हार के बाद जो जीत मिलती है उसमें ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि उसको उसका वैल्यू, उसका इम्पोर्टेंस समझ में आता है। थर्ड अटेम्प्ट के बाद जब मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, मैं अकेला था, रिज़ल्ट देखा मैंने फ़ोन पे और मेरा रोल नंबर मैंने टाइप किया, पीडीएफ में वो नहीं था, और लिटरली मैं रोना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे आंखों से आंसू आने लगे कि इतनी मेहनत करने के बाद भी नहीं मिला। लेकिन उसके बाद भी जज्बा रखना और इस एग्ज़ाम को फिर से अटेम्प्ट करना और उसको क्लियर करना, अगर ये आपके अंदर इतना जज्बा है, इतना करेज है, इतना आपके अंदर डिज़ायर है, तो डेफिनेटली आप कर सकते हो।
एक और चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, कुछ फ़नी स्टोरीज़ मेरे साथ हुई है आफ्टर सिलेक्शन में, बहुत लोगों से मिला। तो जैसे कुछ Misconceptions है सोसाइटी में इस एग्ज़ाम को लेके कि बहुत टैलेंटेड लोग करते हैं, बहुत पैसा लगता है, ये सारी चीज़ें। आपको एक अच्छा ग्रुप होना जो आपको सही से एडवाइस करता है और सही लोगों से, पॉजिटिव लोगों से इंटरेक्ट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिलेक्शन के बाद मैं अपने एक दोस्त से मिला, उसने बोला, उसने मुझसे पूछा कि क्या चल रहा है, मैंने बोला upsc में सिलेक्शन हो गया है। तो उसने बोला अरे वाह बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है, अभी क्या करेगा। वो सारी चीज़ें होने के बाद बोलता है कि upsc में सिलेक्शन हुआ बहुत अच्छी बात है, लेकिन अभी एमपीएससी के लिए ट्राई करो। तो बोलने का मतलब ये है कि लोगों को आइडिया नहीं होता है एग्जाम से रिलेटेड, लेकिन वो आपको एडवाइस देने में सबसे आगे रहते हैं। तो एडवाइस भी सही लोगों से लेना चाहिए, अगर गलत एडवाइस लोगे तो गलत रास्ते पे जाओगे। आपको नेगेटिव लोगों से दूर रहना है, नेगेटिव लोगों के पास रहोगे तो नेगेटिव, जैसे सलमान ने बोला कि नेगेटिव लोगों से एक हाथ दूर, सलाम दुआ बस। दूसरा मिसकंसेप्शन सोसाइटी में यह है कि हम लोग ये समझते हैं कि इस एग्जाम में जो है बहुत ही टैलेंटेड लोगों की ज़रूरत होती है, बहुत ही हार्ड वर्किंग, बहुत टैलेंटेड, एक्स्ट्रा स्मार्ट जो लोग होते हैं वही इस एग्जाम को क्लियर कर पाते हैं। लेकिन आपके सामने लाइव एग्जाम्पल बैठा हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि टैलेंटेड नहीं है, <laughs> बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, लेकिन वो टैलेंट है जो हमारा एजुकेशन सिस्टम इनको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाया, जो upsc ने रिकॉग्नाइज किया है। इस एग्ज़ाम में टैलेंट की ज़रूरत नहीं है, हार्ड वर्क की ज़रूरत है। मिनिमम लेवल ऑफ टैलेंट, अगर आप ग्रेजुएशन करने की क्षमता रखते हो तो आपके अंदर उतना टैलेंट है कि आप इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हो। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो ये एग्ज़ाम भी क्लियर करोगे, प्रोवाइडेड कि आप सही डायरेक्शन में मेहनत कर रहे हो, हार्ड वर्क कर रहे हो और खुद को आप सच बोल रहे हो। अगर आपने ये डिसाइड किया कि मुझे upsc करना है, तीन चार घंटे पढ़ाई की और फिर चलो दोस्तों के साथ घूम कर आते हैं, this is cheating yourself. आप खुद से झूठ बोल रहे हो, आप खुद के पोटेंशियल से जस्टिस नहीं कर रहे हो। You are not doing justice to yourself, and unless you don't do justice to yourself, अगर आप खुद से सिंसियर ना हो तो और लोग को आप कैसे कन्विंस करोगे? तो आपको खुद को खुद से सच बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस एग्ज़ाम में या फिर लाइफ में। इनफैक्ट आप खुद को झूठ मत बोलो, आप जो हो खुद को अच्छे से एनालाइज करो और उसके बाद उस पर अमल करो, चीज़ों को बदलने की कोशिश करो। तीसरा मिसकंसेप्शन सोसाइटी में यह है कि इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए बहुत पैसा लगता है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगता है। सिलेक्शन के बाद मुझे इनफैक्ट एक बैंकर मिले थे, उन्होंने बोला कि upsc में सिलेक्शन हुआ है, बहुत इन्वेस्टमेंट किया होगा। अब वो बैंकिंग फील्ड से है तो उनके दिमाग में इन्वेस्टमेंट ये सारी चीज़ें चल रही थी। तो मैंने बोला कि हाँ सर, इन्वेस्टमेंट तो किया है, एनर्जी का और डिज़ायर का इन्वेस्टमेंट किया है। पैसों का इन्वेस्टमेंट अगर मैं आपको बताऊँ तो मुझे नहीं लगता है कि मेरे बीस हज़ार से ज़्यादा खर्च हुए होंगे इस एग्ज़ाम में। कैसे मैं आपको बताता हूँ, ग्रेजुएशन जॉब छोड़ने के बाद मैं हज कमेटी में गया। हज कमेटी ने मुझे फ्री कोचिंग प्रोवाइड की। कोचिंग लेकिन अच्छे क्वालिटी की थी। दिल्ली के जो प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ की कोचिंग मैंने हासिल की, and that was sponsored by Haj Committee of India. वो होने के बाद मैं जामिया मिलिया इस्लामिया गया। वहाँ पे मुझे मेंस टेस्ट सीरीज़ के लिए फ्री स्पॉन्सरशिप मिली कि हम आपको फीस प्रोवाइड करेंगे, आप टेस्ट सीरीज़ दो। इतना तो कुछ भी नहीं है, इससे इससे भी ज़्यादा ये हुआ कि इंटरव्यू के लिए जो सूट लेना होता है, जो शूज़ लेने होते हैं, उस तक की स्पॉन्सरशिप मिल जाती है। लेकिन लोगों को पता नहीं है, लोगों को लगता है बहुत पैसा लगेगा, हम नहीं जाते, हम नहीं जाएंगे इस एग्ज़ाम में। जहाँ तक पैसों की बात है, मैं आई कैन गारंटी यू, इतने जो चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस अवेलेबल है खास करके माइनॉरिटीज़ के लिए, कि वो चाहते हैं कि माइनॉरिटीज़ के बच्चे आगे बढ़े, वो लोग इस फील्ड में आए। तो आप लोगों को मुझे नहीं लगता है कि फाइनेंस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होना चाहिए इस एग्ज़ाम में। एक और मिसकंसेप्शन ये है सोसाइटी में कि आपको, आप लोग जो प्रिपरेशन अभी करते हैं वो अभी भी ग्रेजुएशन माइंडसेट में हो आप लोग। आपको लगता है एक बुक पढ़ ली, उसको रट लिया और एग्ज़ाम में जाके उलट दिया। This is not UPSC. UPSC demands analytical ability. आपको सोचना होगा। अगर आप कुछ भी पढ़ रहे हो तो आपको सोचना होगा। दस मिनट अगर अगर आप पढ़ रहे हो तो पाँच मिनट सोचो। जब तक आप खुद एनालाइज नहीं करोगे, खुद अपना ओपिनियन डेवलप नहीं करोगे, तब तक आप अपना आंसर नहीं लिख पाओगे। अगर किसी ने क्वेश्चन पेपर्स देखा है upsc के, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कितने लोगों ने देखा है? देखा है? उसमें क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं? Questions they are not asking what is the constitution, give the summary of constitution, no. Analytical questions पूछते हैं कि सबरीमाला इशू हो गया तो उसके उसमें कैसे हैंडल करना चाहिए था, ट्रिपल तलाक को लेके, this type of analytical questions they are asking. तो इसको हम कैसे डील करेंगे? You have to think. और उससे पहले आपको एक अच्छी कोचिंग लेनी होगी। अच्छी कोचिंग के बाद आपको खुद मेहनत करनी होगी, आपको बैठना होगा लाइब्रेरी में, सोचना होगा, आपको अपने नोट्स बनाने होंगे, नोट्स को पंद्रह बीस बार रिवाइज करना होगा। And believe me, this is not easy. You have to put in that effort. उतना एफर्ट आपको डालना होगा। देखिए, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। There is no pain without gain, sorry, there is no gain without pain. तो अगर आपको गेन चाहिए तो पेन उठाना पड़ेगा। ओके, कितने लोग पेन उठाने के लिए रेडी है? छोटे हाथ क्यों उठा रहे हो? छोटा पेन नहीं मिलेगा उससे। कितने लोग आईएएस officer बनना चाहते हैं? ओके, कितने लोग ips बनना चाहते हैं? कम है ips. वाई?
देखिए, जितने भी सिविल सर्विसेज है सब जगह पे ज़रूरत है अच्छे ऑफिसर्स की, जो लोग काम कर सके कम्युनिटी के लिए, नेशन के लिए, जो socio socio economically backward section है उनके लिए काम करे, ऐसे हर सर्विस में लोगों की ज़रूरत है। तो आप लोगों को डिसाइड करना है। एक सिलसिला शुरू हुआ है औरंगाबाद से, दो लोग सिलेक्ट हुए थे 2018 में, सलमान शेख और नूह सिद्दीकी। उसके बाद इस साल दो लोग सिलेक्ट हुए हैं, रियाज सैयद और मैं। रियाज नासिक से है, मैं अहमदनगर से हूँ। तो ये जो रीजन है औरंगाबाद से नासिक फैला और फिर अहमदनगर फैला। अब ये और आगे भी फैलेगा, लेकिन हमको नंबर भी बढ़ाना है। दो से इसको बीस करना है, तो ये बीस कौन करेगा? आप लोग करोगे। ये आप लोग की जिम्मेदारी है, दिस इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. क्योंकि आज संडे के आफ्टरनून में अगर आप यहाँ पे आए हो हम सम, हम लोगों को सुनने के लिए, मतलब आपके अंदर कुछ ना कुछ चाह है, कुछ ना कुछ पोटेंशियल है। अगर मैं आपके जगह, मैंने सुना एट्थ स्टैंडर्ड के बच्चे आए, एट्थ स्टैंडर्ड में संडे के दिन मेरे हाथ में सिर्फ बैट और बॉल होता था। This shows that you can do it. आपके अंदर वो पोटेंशियल है, आपको जिम्मेदारी उठानी है, आपको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने हाथ में लेनी है दो को बीस करने की। और इंशाल्लाह आगे भी, आगे टाइम आएगा जब आप उस वहाँ पर नहीं बैठे होंगे, यहाँ पर खड़े होकर और लोगों को मोटिवेट कर रहे होगे। तो मैंने शुरुआत में एक क्वेश्चन आपसे शेयर किया था कि मैम ने मुझसे पूछा कि आप नहीं, आपको नहीं लगता है कि आप अपने यूथ के प्रेशियस ईयर्स जो है वो बर्बाद कर रहे हो? तो मैंने बोला मैम ये सच है कि मेरे तीन चार साल इस एग्ज़ाम में लगे हुए हैं, लेकिन इस तीन चार साल जो मैंने इसमें यूटिलाइज़ किए हैं वो मैंने वेस्ट नहीं किए। उसमें मैंने इतना कुछ सीखा है कि अगर मैं इस एग्ज़ाम में सक्सेसफुल नहीं भी होता हूँ तब भी मैं लाइफ में बहुत अच्छा करूँगा। आज भी जब मैं सुबह उठता हूँ और मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, मैं कुछ ना कुछ नया सीखता हूँ। चार साल से मुझे हो गए इस फील्ड में। इस इस exam, the beauty of this process is that कि आपको इस, आपका दुनिया को देखने का नज़रिया बदल देगा। आप कभी आपने सोचा है, पॉलिटिकली आपने सोचा है, सोशली आपने सोचा है, इकोनॉमिकली आपने सोचा है, आप सारे एंगल से सोचना शुरू कर देते हो। और जब आप ये सारे एंगल से सोचना शुरू कर देते हो तभी आप आईएएस बन जाते हो। बाद में जो रिजल्ट आता है वो तो सिर्फ ऑफिशियल स्टैम्प है। आप जब लाइब्रेरी में बैठकर सारे एंगल से सोचना शुरू कर देते हो, जब आपके अंदर वो कैपेबिलिटी आ जाती है, उसी को आईएएस बोलते हैं। बाद में एग्जाम देकर बस गवर्नमेंट का स्टैम्प लेना होता है। तो how many of you are committing to clear this exam within the next three years? I need your commitment and I want you to study daily eight to ten hours hard work के साथ, बिल्कुल हार्ड वर्क के साथ, स्मार्ट वर्क के साथ। If you need any guidance I will share my email ID and other contact details with sir, you can have it with them. Okay, with that I would like to thank you and wish you all the best. Thank you.
अभी अभी असर की अजान हुई, ज़ोहर के बाद से असर तक आप तमाम यहाँ तशरीफ़ रखे और तमाम मेहमानों को सुना। बतौर ख़ास सबसे पहले तो मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करूँ कि ये गाइडेंस हासिल करने के लिए आप अपनी मसरूफियत छोड़कर इतवार के रोज़ भी यहाँ हाज़िर हुए और ये वादा किया कि आप भी मेहनत और लगन से इसके पीछे पड़ जाएंगे। तो कोई नामुमकिन बात नहीं है, बहुत आसान है, ख़र्च नहीं लगता ज़्यादा, थोड़ी सी कुर्बानी देने पड़ती है वक्त की, सात आठ घंटे पढ़ना पड़ता है। और क्या पढ़ना पड़ता है वो समझ लेना काविश फाउंडेशन से कि स्टडी किन चीज़ों की करना पड़ेगी। ऐसे नहीं कि कुछ ये पढ़ो डायरेक्शन लेस, स्टडी के डायरेक्शन भी आपको जो है वो पता करनी है, वो आपको गाइडेंस देंगे। तो मैं इस प्रोग्राम के लिए बतौर ख़ास हैदराबाद से आए प्रोफेसर डॉक्टर रज़ाउल्लाह ख़ान साहब का ममनून मशकूर हूँ, उन्होंने रहनुमाई की और साथ ही साथ दोनों मेहमान ख़ुसूसी ips और आईआरएस जनाब Shaikh Mohd Zaib साहब और सलमान पटेल साहब, दोनों का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। उनके वालिदैन का भी कि उन्होंने उन दोनों को भी वक्त दिया, उनकी हिम्मत अफजाई की, उनको यहाँ भेजा, यहाँ से दिल्ली भेजा और वो उन्होंने ये मुसलसल हिम्मत नहीं हारी, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी अटैम्प्ट में वो कामयाब हुए। तो मतलब बोलने का ये है कि हार मानना ही नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए, लगे रहो मुन्ना भाई वाली बात है, आप कोशिश करते रहिए, खुदा आपको कामयाबी देगा। क्वेश्चन आंसर्स भी हैं, तो अगर आपको इस प्रोसेस में कहीं कोई डाउट लगता है कि अब क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, क्या करें, कहाँ जाएं, सिलेक्टेड कुछ सवालात ख़ास हैं तो आप कोई हाथ उठाइए, आपको माइक दिया जाएगा, आप वहीं से खड़े खड़े सवाल कर सकते हैं, वो तशफ़ी बख्श आपको जवाब भी मिलेगा।
Uh, मेरा क्वेश्चन ज़ैब सर से है। That uh, very honorable that you belongs to Ahmednagar, because I belong to Ahmednagar and I am done my engineering in Bachelor of Technology. So my question is, uh, there is a lots of uh, resources and uh, many other suggestions. What uh, we have to choose among them, like uh, the Byju's, then uh, uh, inside India, then we uh, the Hindus, then which is uh, what is the proper or which is the best sources for our uh, prelims or uh, mains.
Okay, I got your question, that's a very good question. See, book list market में इतनी सारी अवेलेबल है, अलग अलग टॉपर्स आपको अलग अलग बुक लिस्ट के बारे में बताएंगे, बट जो फ्रेशर्स है, जो लोग बस प्रिपरेशन अभी Start कर रहे हैं, उनके लिए बेस्ट सोर्स है दी एनसीईआरटीज।
सिक्स से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक की सारी एन सी ई आर टीज़ आप पढ़ लो और उसके नोट्स बना लो, वो फर्स्ट थिंग है। उसके बाद जो है आपको जब थोड़ा बेसिक अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा उसके बाद आपको न्यूज़पेपर पढ़ना होगा। न्यूज़पेपर द हिंदू आप पढ़ सकते हो। उसी के साथ साथ एक स्टैंडर्ड बुक लिस्ट है जो मैंने फॉलो की है, वो मैं आपसे शेयर कर दूंगा, मैं सर से शेयर कर दूंगा, आप उनसे कलेक्ट कर लेना, ठीक है।
One more is uh, about language barrier.
Right.
Because as engineering, they have uh, spent six, more than six, uh, uh, six years in Marathi medium or English or Urdu medium, then how we can uh, that right compensate?
This is another misconception. एक गलत सोच सोसाइटी में है कि लैंग्वेज जो है उसके साथ अगर किसी का इंग्लिश वीक है तो ये एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर सकता है। Let me tell you, ऐसा कुछ भी नहीं है। upsc को लैंग्वेज से कोई मतलब नहीं है, उसको कंटेंट, उसको टैलेंट से मतलब है, उसको वो आप कितना उसके डिमांड्स को फुलफिल करते हो इससे मतलब है। उर्दू मीडियम से भी सिलेक्शन होते हैं, मराठी मीडियम से भी होते हैं, हिंदी मीडियम से भी होते हैं, और ना कि सिर्फ लैंग्वेज, सारे रिलीजन से होते हैं, सारे कास्ट से होते हैं, सब कुछ से होते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल बताना चाहूँगा। टू थाउजेंड फिफ्टीन इंटरव्यू में हाईएस्ट मार्क्स मिले हैं, उनका नाम है Zainab Saeed. She is from Bohra community and she wears hijab, और वो इंटरव्यू में वैसे ही गई थी and she got all India all India highest marks, that is two twenty, और वो आज तक का हाईएस्ट है। लैंग्वेज की जहाँ तक बात है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है, किसी भी लैंग्वेज में आप लिखो, आप डेफिनेटली सिलेक्ट होगे। उर्दू मीडियम वालों को लगता है कि उनकी इंग्लिश कमज़ोर है, अगर आप इंग्लिश पेपर बस क्वालिफाई कर लो उतना काफ़ी है, बाकी पेपर्स में आप डेफिनेटली स्कोर कर सकते हो किसी भी मीडियम में। ओके,
जय सर सलमान भाई। अ, मेरा क्वेश्चन आपके पर्सनालिटी टेस्ट को लेकर है सर। मतलब कि कॉन्फिडेंस को आपने बात करें तो सिलेबस से तो डर नहीं लगता, मतलब पर्सनालिटी टेस्ट से ज़्यादा डर लगता है अभी से।
पर्सनालिटी कैसे डेवलप करें?
यस सर, हाँ, मतलब उसके लिए कुछ कर सकते हैं क्या?
आप बस पढ़ाई करना शुरू करो, आपकी पर्सनैलिटी अपने आप डेवलप हो जाएगी।
नहीं सर, जैसे कि केस स्टडी होता है।
This is the truth. ये मैं फैक्ट के साथ बोल रहा हूँ, एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ। चार साल पहले अगर मैं यहाँ पे खड़ा होता था तो मेरे मुंह से शब्द नहीं निकल सकते, लेकिन जो मैं आज बोल रहा हूँ ये इस वजह से क्योंकि मैंने चार साल पढ़ाई की है, मेरी सोच बदली है, दुनिया को देखने का नज़रिया बदला है।
प्रीलिम्स और मेंस के प्रीलिम्स की Start करनी चाहिए कि मेंस की Start करना चाहिए?
देखिए, पढ़ाई जो होती है वो आप उसको एक कंपार्टमेंट में नहीं बांट सकते। एक वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन नहीं होता है कि ये प्रीलिम्स है ये मेंस है।
दोनों की पढ़ाई सेम होती है, देखने का नज़रिया अलग होता है। जब आप प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं किसी चीज़ को तो आप याद रखने की कोशिश करते हो, फैक्ट्स देखने की कोशिश करते हो, सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है, कौन सी रिवर पे कौन सा सिटी लोकेटेड है, ये सारी चीज़ें आप देखते हो। लेकिन आप मेंस के पर्सपेक्टिव से उसी सब्जेक्ट को देख रहे हो तो आप अंडरस्टैंडिंग पे फोकस करते हो कि कैसे चीज़ें रिलेटेड है, क्यों यहाँ पे बारिश ज़्यादा हो रही है, क्यों यहाँ पे मौसम ठंडा है। देखने का नज़रिया बदलता है, कंटेंट सेम होता है, एक साथ ही होती है, बट जब आप प्रैक्टिस करोगे टेस्ट सीरीज में तो वो प्रैक्टिस में फ़र्क आएगा।
और सर हम आंसर राइटिंग में जो आंसर लिखते हैं खुद के ओपिनियन के, तो सर वो इंटरव्यू में वही हिसाब से पूछा जाता है कि अलग से पूछा जाता है?
देखिए, इंटरव्यू का preparation is a different thing. I would advise कि देखो, मेंस के रिजल्ट के बाद इंटरव्यू के प्रिपरेशन के लिए सफिशिएंट टाइम होता है। ये काफ़ी लोगों में ये एक सोच है कि अभी से वो लोग सोचते हैं कि हम इंटरव्यू में क्या करेंगे, इंटरव्यू में हमसे ये सवाल पूछ लिया तो हम क्या बोलेंगे। पहले आप प्रीलिम्स और मेंस क्लियर करो, उसके बाद बहुत टाइम होता है इंटरव्यू के प्रिपरेशन के लिए। मैंने अभी तक इंटरव्यू का प्रिपरेशन मेंस से क्वालिफाई होने से पहले कभी Start नहीं किया था। एक डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म होता है जिसके अंदर आपका ग्रेजुएशन, आपकी स्कूलिंग, आपकी हॉबीज़, आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, आपका वर्क एक्सपीरियंस, ये सारा मेंशन होता है। और वो फॉर्म जाता है upsc के पास, और इस फॉर्म के बेसिस पे आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट, जैसे मैं एक शेयर कर देता हूँ, मुझसे मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट है फिलोसॉफी, तो मुझसे पूछा गया कि who is your favourite philosopher, फिर उस पर काउंटर क्वेश्चनिंग हुई। तो उसके लिए आपके पास सफिशिएंट टाइम होता है, आप वो मेंस के बाद कर सकते हो। Don't think कि आपको अभी अभी से डरना मत Start करो कि इंटरव्यू में मैं क्या क्वेश्चन आंसर जवाब दूंगा, मेरे पास तो कोई हॉबी ही नहीं है। कितने लोग को ये लगता है कि मेरे पास कोई हॉबी ही नहीं है, है ना? ये सब मत सोचो अभी। Focus on prelims and mains. We have sufficient time. You come to me, you come to Salman after you qualify mains, and we will ensure that you clear the interview.
Sir वो ग्रेजुएशन का क्या इम्पैक्ट है?
कुछ इम्पैक्ट नहीं होता है graduation.
Uh, first of all, hearty congratulations for to both of you for having such a great position in unpredictable public service commission. Sir, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आंसर राइटिंग कैसे, कहाँ से शुरुआत की जानी चाहिए, क्योंकि जो कंटेंट जहन में जाता है, whether it may be NCERT और करंट अफेयर्स, तो उसका output, there must be output of that, तो वो कैसे कहीं ना कहीं से क्योंकि शुरुआत करनी है उसकी, वो समझ में नहीं आ रही है।
सी, आंसर राइटिंग के लिए the first thing is आपके नोट्स रेडी होने चाहिए सारे सब्जेक्ट्स के, और वो नोट्स जो है आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। अगर मैं आपसे अभी पूछ लूँ किसी टॉपिक के बारे में तो immediately you should be able to say five six points right now, क्योंकि एग्जाम में जब आप बैठोगे ट्वेंटी क्वेश्चंस वन एट्टी मिनट्स, एक क्वेश्चन को मिलता है नाइन मिनट्स के आसपास। नाइन मिनट्स में क्वेश्चन पढ़ना है, क्वेश्चन को समझना है और आंसर लिखना है। क्वेश्चन पढ़ने और समझने में एक मिनट डेढ़ मिनट चला जाता है, तो वहाँ पे आपके पास सोचने के लिए टाइम नहीं है, आपको बस लिखना है। तो इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपके नोट्स है वो रेडी होने चाहिए और नोट्स फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, मेमोराइज्ड होने चाहिए, रिवाइज्ड होने चाहिए टेन फिफ्टीन टाइम्स। उसके बाद you start answer writing, not before that.
उसके बाद you start answer writing. Answer writing के लिए बहुत सारे सोर्सेस अवेलेबल है। क्वेश्चंस आप कहाँ से लोगे, मॉडल आंसर्स कहाँ से लोगे, that I will inform. Okay, you just contact sir.
Sir, I am from coming to Mumbai. Then I want to ask few questions. I am 12th, 10th student. Then SSC board after what I am doing preparation for I, IS exam start in 12, 11th.
Eleven twelfth कोई भी मीडियम से कर सकते हो, but prefer go for English medium. अच्छा ओके, स्ट्रीम स्ट्रीम पूछना चाहते हो? देखिए स्ट्रीम जो है डिपेंड करता है कि आपका इंक्लिनेशन किस तरफ है। वैसे स्ट्रीम का कोई इफेक्ट पड़, पड़ता नहीं है फाइनल सिलेक्शन में। जो फाइनल सिलेक्शन होता है उसमें इंजीनियर्स भी होते हैं, उसमें डॉक्टर्स भी होते हैं, उसमें ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड के भी लोग होते हैं, कॉमर्स वाले भी होते हैं, आर्ट्स वाले भी होते हैं, सारे होते हैं। लेकिन आपने अगर इतने जल्दी डिसाइड कर लिया है कि आपको सिविल सर्विसेज ही करना है, तो आप ऐसा ग्रेजुएशन चूज़ करो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम मिलेगा पढ़ने के लिए, जिसमें आप अभी से ऑप्शनल सब्जेक्ट अपना तैयार कर सकते हो, आप करंट अफेयर्स न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो। कुछ फील्ड्स ऐसे होते हैं उसमें ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है आपको, तो वहाँ पे साइड बाय साइड प्रिपरेशन करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा कुछ ग्रेजुएशन करो जिसमें you can start preparing for UPSC right now.
Sir, क्या मैं 11th में शुरू कर सकता हूँ IAS तैयारी?
अगर कोई इलेवेंथ में है तो मैं उसको सिर्फ इतना बोलूँगा कि आप एन सी ई आर टीज़ पढ़ो और आप न्यूज़पेपर पढ़ो। इतना अगर आप तीन साल तक कर लोगे, thirty percent of your work is done. Thank you.
शुक्रिया की रस्म जारी थी, दरमियान में ये क्वेश्चन आंसर का सेशन शुरू हो गया। कुछ लोग भी इस्तकबाल करना चाहते हैं। शुक्रिया तो मैं अदा कर चुका हूँ। एक बार फिर आ, अब तमाम का, तमाम मेहमानान का, शुएब साहब का और सादिक बागवान साहब का और ये इन दोनों के पेरेंट्स का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बनें। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।